दोस्तों, राजा जनक स्वयं ज्ञानी थे, किंतु उन्हें ज्ञान किसी गुरु से प्राप्त नहीं हुआ था। उनका मानना था कि जैसे ज्ञान के बिना मोक्ष नहीं हो सकता, उसी प्रकार सदगुरु से संबंध हुए बिना ज्ञान की प्राप्ति नहीं हो सकती। गुरु इस भवसागर को पार कराने वाले नाविक व उनका ज्ञान नौका के समान हैं। अतः ज्ञानी राजा जनक ने ज्ञानी गुरु की खोज के लिए राज्य में डंका पिटवा दिया कि जो कोई मुझे ज्ञान का उपदेश देगा उसे मनमाना धन प्राप्त होगा, और यदि वह मुझे ज्ञान का उपदेश ना दे सकेगा तो उसे बंदी गृह में रहना होगा, लेकिन उसे बंदी गृह की यातना नहीं भुगतनी होगी, बल्कि सुख के सभी साधन भोगने होंगे। घोषणा सुनकर बहुत से ज्ञानी राजा जनक की सभा में पहुंचे, परंतु सच्चा ज्ञान उन्हें ना दे सके और उन्हें बंदी गृह में सुख उपभोग के लिए जाना पड़ा। एक बार ऋषि कुमार ashtavakra के पिता भी धन के लोभ में राजा जनक की सभा में पहुंचे, परंतु उन्हें भी हार मानकर बंदी गृह में बंद होना पड़ा। ashtavakra को जब यह बात पता चली तो ये राजा जनक की सभा में पहुंचे। राज दरबार में दरबारी सुंदर पोशाक व आभूषणों में सज धज कर बैठे थे और राजा जनक राजसी ठाट बाट से अपने सिंहासन पर विराजमान थे। ऋषि कुमार ashtavakra के अंग 8 स्थानों से टेढ़े थे। मनुष्य की यह दुर्बलता है कि वह ब्रह्मा के विधान में अपनी टांग अड़ाता है। ashtavakra के टेढ़े मेढ़े शरीर को देखकर सभासदों में हंसी से राजा जनक की सभा गूंजने लगी। जहां ज्ञान की चर्चा के लिए सभा जुड़ी हो, वहां शरीर की बनावट देखकर हंसना मनुष्य की मानवता नहीं वरन दुर्बलता कही जाएगी। ashtavakra ज्ञान की चर्चा कर विजय प्राप्त करने आए थे, इसलिए वे सभासदों के व्यवहार से विचलित नहीं हुए, क्योंकि ज्ञानियों के लिए मान अपमान सब समान होता है। ashtavakra ने सभासदों की हंसी का उत्तर और अधिक ठहाकों की हंसी से दिया। ashtavakra को इतनी जोर से हंसते देखकर राजा जनक ने उनसे कहा, ऋषि कुमार आप क्यों हंस रहे हैं? ashtavakra जी ने कहा, यह प्रश्न तो मुझे आपसे करना चाहिए, क्योंकि आप लोग मेरे दरबार में पहुंचते ही हंसे थे। राजा जनक ने कहा, आपके टेढ़े मेढ़े शरीर को देखकर हम लोगों को हंसी आ गई, आपको दुख नहीं मानना चाहिए, परंतु आप क्यों इतनी जोर से हंसे? ashtavakra ने कहा, मुझे तो आप लोगों के आंतरिक शरीर को देखकर हंसी आई। इतने सुंदर शरीरों के अंदर कितनी कलुषता भरी पड़ी है। ज्ञानी राजा जनक जिनकी सभा में ज्ञान की चर्चा होनी है, उनके सभासद तथा स्वयं वे भी शरीर के रंग रूप व बनावट के प्रेमी हैं। उनके यहाँ ज्ञान की नहीं, नश्वर शरीर की महत्वता है। यह सुनकर दरबार में सभी स्तब्ध रह गए। रात्रि में ashtavakra जी को राजा जनक के अंतःपुर में ठहराया गया और खूब सत्कार किया गया, किंतु राजा जनक की आंखों में नींद कहाँ था। ऋषि कुमार ashtavakra की बातें उनके मस्तिष्क में झंझनावट वत उत्पन्न कर रही थी।
और उन्हें बेचैन कर रही थी। राजा जनक रात्रि में ही ashtavakra जी के पास जाकर बोले, ऋषि कुमार, मुझे पूर्ण विश्वास हो गया है कि आप मुझे सच्चा ज्ञान प्रदान कर सकते हैं। ashtavakra जी ने कहा, ज्ञान प्रदान करने के लिए मुझे गुरु दक्षिणा चाहिए। राजा जनक ने कहा, आप मेरा पूरा खजाना ले लीजिए, परंतु मुझे ज्ञान प्रदान कीजिए। ashtavakra जी ने कहा, यह खजाना तो राज्य का है, इस पर आपका कोई हक नहीं, मुझे तो अपना मन गुरु दक्षिणा में दे दीजिए। राजा जनक ऐसा करने के लिए राजी हो गए। ashtavakra जी ने कहा, मैं एक सप्ताह बाद आकर तुम्हें ज्ञान प्रदान करूंगा, परंतु यह याद रखना कि आपने अपना मन मुझे संकल्प कर दिया है। इसके बाद ashtavakra जी अपने पिता को बंदी गृह से छुड़ाकर घर पहुंचा आए। इधर राजा जनक की दशा बड़ी विचित्र हो गई। चलते फिरते, खाते सोते उन्हें यही ध्यान रहता कि उनके मन का संकल्प हो गया है। इसी चिंता में उनकी सभी क्रियाएं शांत हो गई। एक सप्ताह बाद ashtavakra जी ने आकर जब राजा जनक से कुशलता पूछी तो राजा जनक ने उत्तर दिया, मेरी कुशलता तो अब आपके अधीन है, मन तो आपका हो चुका है और अब मैं जड़वत हो चुका हूँ, किंतु मुझे इसी में परम शांति मिल रही है। ashtavakra जी ने कहा, इस जड़ता को तुम आत्मज्ञान के पास ले जाने वाली जड़ता समझो, क्योंकि अब तुम ज्ञान प्राप्त करने योग्य हो गए हो। तब ashtavakra जी ने कहा, सांसारिक भोग मन के अधीन है, मन ही देही है, आत्मा विदेही है। मन जब तक शरीर की ओर लगा रहता है तब तक उसकी गति आत्मा की ओर नहीं हो पाती। मनुष्य जब मन को ज्ञान के अधीन कर देता है तब वह आत्मा की ओर बढ़ने लगता है और धीरे धीरे सभी बंधनों से मुक्त होकर जीव सत्य चित्त आनंद बन जाता है। यह शरीर पंच कोशों से बना होता है, अन्न से इसकी उत्पत्ति होती है, इसलिए इसे अन्नमय कोश भी कहते हैं। इसके भीतर प्राणमय कोश है, उसके भीतर मनोमय कोश और उसके बाद विज्ञानमय कोश है। विज्ञानमय कोश के बाद आनंदमय कोश है। आनंदमय कोश में प्रवेश करते ही शरीर को सुख दुख के झंझटों से छुटकारा मिल जाता है। इसके ऊपर है सर्वव्यापक आत्मा। शरीर पर ज्ञान की सत्ता स्थापित होने पर ही आत्मा की प्राप्ति होती है। राजा जनक, अब मैं इस ज्ञान के साथ आपका मन आपको वापस कर रहा हूँ। अब मेरे आदेश से ज्ञान के अधीन होकर इस राज्य का संचालन कीजिए। समस्त जीवों में अपनी आत्मा का अनुभव कीजिए, सबसे परे होकर रहिए। राजा जनक को ज्ञान देकर ashtavakra जी चले गए और उस ज्ञान को धारण कर राजा जनक देही से विदेह बन गए। राजा जनक और ऋषि ashtavakra के बीच का संवाद ashtavakra Gita के नाम से जाना जाता है। तो उम्मीद करते हैं फ्रेंड्स, आप सभी को हमारा यह वीडियो पसंद आया होगा। अगर वीडियो पसंद आया हो तो वीडियो को लाइक और शेयर करना ना भूलिएगा। और दोस्तों, अगर आप इस वीडियो के बारे में कुछ कहना चाहते हैं तो हमें कमेंट्स जरूर कीजिएगा, क्योंकि आपका एक कमेंट हमें अच्छी से अच्छी वीडियो बनाने के लिए प्रोत्साहित करता है। और दोस्तों, ऐसे ही ज्ञानवर्धक वीडियो देखते रहने के लिए आप हमारे इस चैनल gyan manthan को सब्सक्राइब जरूर कीजिएगा। आप हमारे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए और देखते रहिए, जानते रहिए। धन्यवाद। जय हिंद।